नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं जन्म कुंडली अध्ययन करने के लिए। एक जन्म कुंडली लेकर आप सबके सम्मुख उपस्थित हुआ हूं। यह जन्म कुंडली है ऋषि पटेल जी की। जन्म की तारीख है 1 सितंबर 1992 और जन्म का समय है प्रातःकाल 5:20, राजकोट, गुजरात। यूएसए में है पिछले 12 साल से। अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं, ये जानना चाहते हैं कि वहीं यूएसए में निवास करूं या भारत लौट आऊं, क्या करूं। और भी कुछ इनके प्रश्न हैं, इनके प्रत्येक प्रश्न का हल हम इनकी जन्म कुंडली से तलाशेंगे। तो आप भी अगर इनकी जन्म कुंडली का अध्ययन करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आपने जन्म तारीख नोट कर लिया होगा। अब एक बार इनके पंचांग की ओर चलते हैं। मंगलवार के दिन इन्होंने जन्म लिया है, भाद्रपद मास में शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को, स्वाति नक्षत्र के प्रथम चरण में। तुला राशि, ये वायु तत्व की राशि है, शुक्र इसके राशिश होते हैं और इनकी जो कुंडली बनती है वो कर्क लग्न की बनती है। कर्क लग्न कैसा लग्न है आप सभी जानते हैं, भावुक, भावना प्रधान। ज्योतिष शास्त्र आध्यात्मिक दृष्टिकोण से अगर देखें, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र अपने आप में महान आध्यात्म है, तो कर्क वो लग्न है जो परमात्मा के सबसे करीब है। जी हां, इसलिए तो भगवान श्री राम ने इस लग्न को चुना। और भी बड़े बड़े महासंत और महापुरुषों की जो कुंडली है वो कर्क लग्न की है। इस लग्न के लोग निसंदेह भावुक होते हैं, भावना प्रधान होते हैं, भावनाओं में बहने वाले होते हैं। मैं जब आलस्य शब्द का इस्तेमाल करता हूं तो कई बार लोगों ने कहा कि भगवान श्री राम क्या आलसी थे? नहीं, आपने पूरा शब्द नहीं सुना। आलसी तो होते हैं, लेकिन ये दूसरों के काम के लिए कभी आलसी नहीं होते हैं। आलस्य शब्द का यहां इनके लिए अर्थ होता है अपना काम छोड़ देते हैं, औरों का कर लेते हैं। अपने काम को कई बार ये अवश्य टाल देते हैं, अच्छा होगा, अच्छा कर लूंगा। भावुक बहुत होते हैं, इसलिए इस लग्न के लोगों का इस्तेमाल बहुत ज्यादा होता है। इस लग्न के लोगों का अगर इस्तेमाल किया जाए तो ज्यादातर लोग इस्तेमाल में आ जाते हैं। प्रेमी जबरदस्त होते हैं, उच्च कोटि के प्रेमी होते हैं। कहते हैं जिसका हाथ पकड़ लिया हाथ टूट जाए परंतु हाथ नहीं छोड़ते। यह इनका मूल स्वभाव होता है। अब राशिफल में एक सूत्र मैंने बताया था, काल पुरुष की कुंडली के आधार पर जन्म कुंडली का अध्ययन। अब जरा देखिए इनकी कुंडली में लग्नेश जाकर के बैठे हैं कहां पर, तो कुंडली के चतुर्थ भाव में। शुक्र की राशि में तुला राशि में कैसे हो जाते हैं तो नीचाभिलाषी हो जाते हैं, तो आम परिस्थितियों में कहें तो कमजोर हुए, लेकिन दसम चतुर्थ भाव में ये दिग्बली होते हैं। और दूसरा अगर देखा जाए तो कालपुरुष की कुंडली हम बना लेते हैं तो चंद्रमा यहां स्वगृही होने का यानी भाव का भी बल इनको प्राप्त हो रहा है। माइनस पॉइंट जरूर है, ये चंद्रमा शनिदेव की 10वीं दृष्टि से दृष्ट है तो प्लस पॉइंट भी है। माइनस पॉइंट यह है कि ये मानसिक अशांति और परेशानी चंद्रमा के चलते उत्पन्न कराएंगे, तो प्लस पॉइंट यह है कि भूमि भवन वाहन का सुख इनके जीवन काल में इनके पास खूब होगा। निसंदेह इनको चंद्रमा पर अब शनिदेव की दृष्टि पड़ रही है तो मानसिक अशांति से सदैव जूझना पड़ेगा, घर का माहौल भी कमोबेश कलह पूर्ण ही रहेगा और दाम्पत्य जीवन तो कमोबेश कमजोर होता ही है। तो वहीं शनि को देखिए, अब इनकी कुंडली में अगर आप शनि को देखें तो शनिदेव ने शश महापुरुष योग का निर्माण किया है, इस लग्न में वो कारक नहीं है, लेकिन अगर आप इनके षडबल को जाकर के जब देखेंगे तो षडबल में सबसे ज्यादा बल शनि को आ रहा है। दूसरे नंबर के सबसे बलवान ग्रह है शनिदेव। क्यों? इसके पीछे कारण है। पहले तो इनको भाव बल मिल रहा है, एक तो शश महापुरुष का, दूसरा अगर आप कालपुरुष की कुंडली बनाए तो यहां तुला राशि बनेगी यानी उच्च की राशि में शनिदेव यहां पर, यानी एक तरह से देखा जाए तो उच्च राशि का भी प्रभाव। तो जीवन काल में एक समस्या ऐसे जातकों की होगी, होगा वही जो आप चाहते हैं, बस तब नहीं जब आप चाहते हैं। यानी हमेशा आपको यह बात तय करके चलना है जीवन में कि कभी भी कोई कार्य वक्त पर नहीं होगा। स्वीकार कर लीजिए इसको कि हम अंत तक संघर्ष करेंगे, लगातार करेंगे जब तक हमें सफलता न मिल जाए। लग्नेश का संबंध सुख से, सुखेश का संबंध पराक्रम से। अब ये पराक्रमेश सुखेश पराक्रम भाव में बैठे तो हैं लेकिन फल दे रहे हैं धन भाव का। कुंडली में चलित चक्र जब हम जाकर के देखते हैं तो कुछ छोटे मोटे परिवर्तन हुए हैं, जैसे व्ययेश का जाकर के कुंडली के धन भाव में बैठना परंतु फल देना लग्न का, लग्नेश का सुख में बैठना, मंगल लाभ भाव में ठीक है यथावत, राहु जो षष्ठम में दिखाई पड़ रहे हैं वो पंचम का फल दे रहे हैं और केतु मंगल का के साथ यानी कि साथ का तो युति तो नहीं गिनी जा सकती, फल दे रहे हैं लाभ का। तो ये परिवर्तन इनके चलित चक्र में दिखाई पड़ता है। अब जरा गौर करिए कि धन भाव में धनेश जाकर के बैठे हैं 15 अंश 2 कला के साथ। धनेश धन भाव में होना अपने आप में बहुत अच्छी स्थिति। अब मैंने एक बात कहा था कि अगर आपकी जन्म कुंडली में लग्नपति और राशिपति दोनों आपस में मित्र हों तो आपने आधा जंग जीत लिया। लग्नपति राशिपति मित्र तो आधा जंग जीत लिया, लग्न और राशि तत्वतः एक तो भी आपकी लड़ाई जबरदस्त होगी और आप सफल रहेंगे क्योंकि आपने जंग जीत ही लिया है। गौर करिए, जल तत्वीय लग्न, वायु तत्वीय राशि, लग्नेश और राशि में मैत्री नहीं है, मित्रता नहीं होती शुक्र और चंद्रमा में। हालांकि चंद्रमा किसी को अपना शत्रु नहीं मानते, पर फिर भी तो इसके चलते कहीं ना कहीं जीवन काल में थोड़ा संघर्ष, थोड़ी थोड़ी परेशानी। अब गौर करिए, इनकी कुंडली के द्वितीय भाव में गुरु और सूर्य बैठे हैं। गुरु और सूर्य, गुरु जो कि कुंडली के भाग्य भाव के स्वामी होकर के जाकर के कुंडली के धन भाव में बैठे हैं, डिग्री वाइज मृत अवस्था में है। क्यों? क्योंकि वो 27 अंश पर बैठे हुए हैं उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में, सूर्य के नक्षत्र में, परंतु मृत अवस्था में। तो भाग्येश का इनकी कुंडली में मृत का हो जाना ठीक नहीं है। उच्च शिक्षा के कारक हैं देवगुरु। अब बारी आती है इनकी कुंडली में शिक्षा भाव के स्वामी की। वो जाकर के कुंडली के लाभ भाव में बैठे हैं, 29 अंश, 28 अंश 37 कला। दृष्टि डाल रहे हैं, बाल अवस्था के हैं। आपने मेरा एक सूत्र सुना होगा कि जब भी हम किसी ग्रह का फलाफल कर रहे हों तो हमें इस बात का ख्याल रखना होता है कि वो ग्रह जिस राशि में बैठा है उस राशि का राशिपति किस अवस्था में बैठा है। शुक्र के नीच हो जाने के कारण और मंगल का बिल्कुल बाल अवस्था में होने के कारण कमजोर अवस्था हुई है और इसके कारण इनके जीवन काल में शिक्षा का कारक, शिक्षा भाव का स्वामी यहां पीड़ित होने के कारण इनकी जो शिक्षा हुई वो बहुत अच्छी नहीं हो पाई। इनके प्रश्नों की ओर चलते हैं ताकि बाकी की सारी चीजें इनकी कुंडली से हम जान सकें। इन्होंने लिखा, इनका जो जीवन है वो पिछले 12 साल से यूएसए में कट रहा है। अब ये जानना चाहते हैं कि हमेशा के लिए यहीं पर रहूंगा या इंडिया वापस आ जाऊंगा, मेरे लिए कहां पर रहना बेस्ट है, भारत में या यूएसए में? प्रिय दर्शकों, ज्यादातर लोगों के मन में यह प्रश्न उत्पन्न होता है कि हमें कहां रहना चाहिए, किस देश में, स्वदेश में या विदेश में अथवा परदेश में। आज के इस परिवेश में देखा जाए तो 99% लोग परदेश में निवास करते हैं, 99% लोग परदेश चले जाते हैं, विदेश नहीं परदेश। अपने देश में ही अलग अलग जगहों पर ज्यादातर लोगों के साथ होता है। 1% लोग स्वदेश लौट जाते हैं, यानी जहां जन्म लिया है उन्होंने। अब विदेश जाने वालों की संख्या भी इसी में है, जो कि लगभग 30 से 40% तक है। 30% तक तो है ही है कि 30% के आसपास लोग विदेश भी चले जाते हैं। अब देखिए, इनकी कुंडली में चतुर्थ भाव से स्वदेश का विचार होता है। स्वदेशपति जाकर के बैठे हैं पराक्रम भाव में, फल दे रहे हैं धन का। विदेशपति जाकर के बैठे हैं कुंडली में व्यय भाव में, धन भाव में, और फल दे रहे हैं लग्न का। परमानेंट विदेश भाव में अष्टम भाव को कहता हूं, क्यों? तो आप ये समझ ही सकते हैं, क्योंकि ज्योतिष सनातन धर्म, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र जो है आध्यात्म है, धर्म है, सनातन धर्म से सबसे करीब, क्योंकि वेद का नेत्र है। और ये कहता है जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। जब आपको अपना देश ही छोड़ना पड़े, स्वदेश ही छोड़ना पड़े, तो ये मृत्यु के समतुल्य है। फलस्वरूप अष्टम भाव से सदा के लिए बस जाना, इसका विचार किया जाना चाहिए। तो अष्टमपति जाकर के सप्तम में स्वगृही होकर के बैठ करके लग्न, लग्न यानी आपको जिसको रहना है देख रहे हैं। अब जरा गौर करिए, आपकी कुंडली कहती है कि आपकी कुंडली में चतुर्थ भाव पर भूमि भवन वाहन का आपकी कुंडली में जबरदस्त सुख है। अब जब भूमि भवन वाहन का जबरदस्त सुख है तो इसका मतलब है कि आप विदेश में भी व्यवस्थित रहिए और स्वदेश से जुड़े रहिए। यानी आपका जो आने वाले दिनों में इन्वेस्टमेंट होगा वो स्वदेश में होगा, लेकिन आप अपनी कमाई विदेश में ही करिएगा। तो ज्यादा बेहतर तो यही है कि आप विदेश में निवास करते हुए स्वदेश से जुड़कर यहां भी अपना इन्वेस्टमेंट, यहां भी अपना काम जारी रखिए और यहां से भी धन अर्जित करिए। तो मेरा यह मानना है कि आपका विदेश में बसना, विदेश में रहना ज्यादा उचित होगा। अब अगला इन्होंने प्रश्न किया है, लाइफ में बहुत तकलीफ रही है, कुछ फैमिली प्रॉब्लम की वजह से 2006 से 15 तक बहुत ज्यादा रहा, मैं हाई स्कूल तक की भी स्टडी नहीं कर पाया, फ्यूचर में कर पाऊंगा, अपना घर सब कुछ ले पाऊंगा? जी हां, अभी अभी बताया आपकी कुंडली में भूमि, भवन, वाहन का जबरदस्त सुख है और यहां और वहां दोनों जगह आप करने का प्रयत्न करिए। अब रही बात संघर्ष की, देखिए आपकी कुंडली में लग्न और लग्नेश दोनों पर शनिदेव की दृष्टि पड़ रही है। शनिदेव इस लग्न में कारक नहीं है, नोट करिएगा, मैंने शनिदेव का बल बताया था, कारक नहीं कहा था। कारक नहीं है शनिदेव इस लग्न में कारक, तो ये मंगल हो सकते हैं और मंगल ही हैं, क्योंकि इस कुंडली में षडबल में सबसे बली मंगल ही हैं और इन्हीं को बल देना है, इन्हीं को बल देना है, क्योंकि इन्हीं को बल देकर के जीवन काल में सब कुछ हासिल होगा। तो आपने जैसा पूछा कि आगे की शिक्षा ग्रहण कर पाऊंगा, देखिए आपकी कुंडली में उच्च शिक्षा के कारक और शिक्षा के कारक आप इन्हें कह सकते हैं, देव गुरु मृत अवस्था में है। आपके पास सूर्य और गुरु की युति का योग है, ये जबरदस्त माना गया है। सूर्य, गुरु और बुध, इन पर मंगल की दृष्टि का पड़ना ये जबरदस्त माना जाता है। जातक के अंदर एक्स्ट्रा टैलेंट, उनका दिमाग बड़ा तीव्र होता है। तो आप पढ़ाई करना चाहें व ना करना चाहें, देश दुनिया घूमने के कारण इतना आपके पास ज्ञान हो चुका है कि लोगों के साथ उनके विषयों पर आप सामान्य तौर पर बातचीत कर सकते हैं, समझ सकते हैं और समझा सकते हैं। यानी कहते हैं बुद्धिमत्ता, एक होता है पढ़ा लिखा व्यक्ति और एक होता है कम पढ़ा लिखा है लेकिन उसके पास ज्ञान बहुत जबरदस्त है, वो आपके पास है, तो आप उसकी चिंता मत करिए। फैमिली प्रॉब्लम आगे भी रहेगी, पीछे बीत गया ऐसा मत समझिएगा। आपकी कुंडली में फैमिली प्रॉब्लम सबसे ज्यादा है और वो रहने ही रहने वाला है। और यह भी एक चिंता का विषय आप कह सकते हैं कि यह भी एक कारण बनेगा कि जहां आपको फील हो कि इससे अच्छा तो घर से बाहर ही रहना आपको अच्छा लग रहा है, तो ये होगा, चाहे वो दाम्पत्य जीवन को लेकर के कहिए या बाकी की चीजों को लेकर के कहिए, मतभेद, परेशानी, चाहे वो मां की सेहत या कहीं ना कहीं घर का वातावरण थोड़ा अस्थिर। बल्कि मैं तो कहूंगा कि अगर आप विदेश में रहते हैं तो ज्यादा बढ़िया है यहां की अपेक्षा, वहां पर आपके घर का माहौल भी ठीक रहेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं पाश्चात्य के कारक हो जाते हैं शनिदेव। और यहां एक बात आपको और बता देना चाहता हूं कि अक्षांश और देशांतर के अंतर से जब आप स्वदेश में हैं तो यहां का अक्षांश देशांतर, और जब आप परदेश में होते हैं, विदेश में होते हैं, वहां का अक्षांश देशांतर, ये अंतर हो जाता है। और जब गोचर में ग्रहों की स्थिति बदलती है तो उसका भिन्न प्रभाव आपको मिलता है। तो मैं आपको बता दूं कि कहीं ज्यादा बेहतर होगा विदेश में आपका निवास करना, वहां रहना।
तो ये जो आपने कष्ट देखा, ठीक है, परिस्थितियां आपके जीवन काल में रही, आपने देखा, लेकिन अब आप जैसा कह रहे हैं कि आगे की शिक्षा आप करना चाहें तो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अभी आपकी कुंडली में गुरु की महादशा में चंद्रमा और आने वाले दिनों में मंगल का अंतर आने वाला है, लेकिन हालांकि अभी आप देखें तो 7.5 आपने देखी, अभी आप ढैया देख रहे हैं, और अभी आप एक बार और 23 के बाद जब शनिदेव कन्या राशि को छोड़कर तुला वर्तमान कन्या राशि से जो पंचमस्थ चल रहे हैं, तुला से जब पंचमस्थ होंगे तब एक ऐसा समय फिर आएगा जब आपके साथ कष्ट आए। मेरी राय यही मानिए कि तमाम तरह की विघ्न बाधा परेशानियों को पार करते हुए विदेश में बने रहिए, यहां आने की गलती न करिए। यहां आना ही आपके लिए नुकसानदेह सिद्ध होगा, वहां रहना नहीं। मैं अभी छोटी मोटी फैक्ट्री में जॉब कर रहा हूं यूएसए में मुझे भारत में डेयरी फार्म का बिजनेस करना है, क्या उसमें सफलता मिलेगी? और कौन सा बिजनेस बहुत ज्यादा बेस्ट है मेरे लिए? बिजनेस नाम किस राशि पर रखना बेस्ट होगा? इन्होंने ये सारे प्रश्न पूछे हैं। देखिए जरा गौर करिए, एक वर्कर मजदूर टाइप का व्यक्ति जो कि गांव में रहता है, वो गांव से निकल करके मुंबई चला जाता है। मुंबई में जाकर के वो मजदूरी करता है, लेकिन जब गांव आता है तो बड़ा टिप टॉप बढ़िया एक चश्मा भी वो पहन लेता है और एक हाथ में सूटकेस भी ले लेता है। देखिए जीवन काल में पैसे के साथ साथ एक रहन सहन का तरीका, चाल चलन इत्यादि भी बड़ा मायने रखता है। गांव में रह रहा व्यक्ति कई बार शहर के व्यक्तियों से बहुत ज्यादा धनाढ्य होता है। उसके पास जमीन इत्यादि की उसकी अगर उसका निकाला जाए, दाम निकाला जाए, तो शहर में निवास कर रहे लोगों से कहीं ज्यादा धनवान होता है। लेकिन रहन सहन, खान पान, वेशभूषा इत्यादि थोड़ी सी, मतलब मैं ये तो नहीं कहूंगा असभ्य, क्योंकि भारतीय संस्कृति ग्राम्य प्रवेश परिवेश से ही आती है, असभ्य तो नहीं कह सकता हूं क्योंकि शहरी लोगों को असभ्य लगता है, लेकिन हां उनके बच्चे थोड़ा सा एक अलग तरह की सोच वाले और एक शहर में रह रहे बच्चे, उनका विकास जो हो रहा है वो थोड़ा अलग हो जाता है, वो पृथकता दिखाई पड़ती है। और आज के परिवेश में जहां हम कंप्यूटर युग में जी रहे हैं, तो यहां वो ज्यादा रास आता है ग्राम्य परिवेश की अपेक्षा। तो आपने जैसा पूछा कि जैसा आपने बताया कि फैक्ट्री में जॉब कर रहा हूं, वही फैक्ट्री अगर आप भारत में आ जाइए तो आपकी जिंदगी कैसी हो जाएगी। वही फैक्ट्री वहां पर भी आप कर रहे होंगे तो वहां ज्यादा विकसित जगह है वो, तो वहां पर फैक्ट्री में जॉब करना भी आपके लिए व्यवस्थाएं, मैं सुनता हूं कि विदेश में जो लोग फैक्ट्री में भी जॉब करते हैं उनको भी कई तरह की फैसिलिटीज वगैरह दी जाती है, ना भी दी जाती हो तब भी इनकम से लेकर के कई चीजें वहां यहां से तो बेहतर है। अब दो विकल्प है, अगर आप बुद्धिमान व्यक्ति हैं तो थोड़ा सा सह कर, थोड़ा कष्ट काट कर पैसा जोड़ लीजिए, पैसा बचा लीजिए और उन पैसों को यहां लगाइए। गौर करिए कि यहां आप कमाते तो पेट भरने से ज्यादा और क्या सोच सकते थे, लेकिन वहां कमा रहे हैं तो इतना सोच सकते हैं कि मैं डेयरी फार्म या इत्यादि बिजनेस कर सकूं। तो मेरी राय है कि वहां के पैसे को आप यहां इन्वेस्ट करिए, कमाइए आप वहीं। निसंदेह जब आप यहां नहीं होते हैं तो आपका व्यापार बहुत अच्छे से कभी नहीं चल पाएगा। आपके अपनों को भी अगर आप उनके भरोसे भी छोड़ के जाते हैं तो वही आपका नुकसान करने में लगे रहेंगे। एक व्यापारी की श्रेष्ठ बात है कि मैं 2 रुपए चोरी जो कर रहे हैं उनका बचाना देखूं, इससे अच्छा है मैं 4 रुपए वहां कमा लूंगा, तो उनको चोरी करने देते हैं। तो ये आपको देख लेना होगा कौन आपका अपना है, किस पर आप भरोसा कर सकते हैं और किस पर भरोसा करके पैसा लगा सकते हैं। सबसे पहले बता देता हूं नाम, व्यापार का नाम सदैव आपको म अक्षर, एम फॉर म, म अक्षर से जगह, म अक्षर से व्यापार का नाम रखना होगा। इसी नाम से आपको जबरदस्त सफलता मिलेगी। नोट करिए, म अक्षर से जगह का भी नाम हो और म अक्षर से व्यापारिक प्रतिष्ठान का भी नाम हो, इससे सफलता मिलेगी। अब बारी आ जाती है कौन सा ज्यादा व्यापार बढ़िया है अथवा डेयरी फार्म का व्यापार। यह चंद्रमा आपकी कुंडली में शनि से दृष्ट है, व्यापारपति शनिदेव बनते हैं। लग्न का मान देखा जाए तो 28 अंश, सूर्य आपकी कुंडली में अगर हम देखते हैं तो 15 और चंद्रमा को अगर हम देखते हैं तो 8। 10 घर आगे आने पर मंगल की राशि आती है और मंगल नवमांश में जाकर के अगर देखा जाए तो बैठे हुए हैं बुध की राशि में। मेरी राय मानिए, डेयरी फार्म का जो ये बिजनेस प्रोजेक्ट आपके मन में भी आया हुआ है, इसे अभी टाल दीजिए, इस पर विचार अभी मत करिए, इसमें आपको नुकसान हो जाएगा। आप इसकी जगह कुछ पैसा आपके पास इकट्ठा होता है तो जनरल स्टोर टाइप का व्यापार या सुपरमार्केट टाइप का व्यापार, ऐसा कुछ व्यापार सोचिए जहां आपने लगा दिया, व्यवस्था बना दिया और वहां से सारा कुछ कंप्यूटरीकृत हो रहा है। आप यहां नहीं भी हैं तब भी नहीं, कोई टेंशन नहीं। एक जगह से तय कर दिया फलानी जगह से सामान आ रहा है, फलानी जगह जा रहा है इत्यादि, और सब कुछ कैमरे की निगाह से हो रहा है। आप कहीं से भी रह करके सब कुछ निरीक्षण कर सकते हैं, सब कुछ कंप्यूटराइज्ड होगा। तो आप पैसा जुटाइए, टाइम ले लीजिए भले, लेकिन अभी आप इस तरह का कुछ व्यापार सोचिए, यह ज्यादा आपके लिए अच्छा होगा, यह ज्यादा आपके लिए अच्छा होगा। वहीं खेती, जमीन, जमीन से जुड़ा कुछ कार्य करना हो, कृषि से संबंधित कुछ कार्य करना हो, उसमें भी आपको बेहद फायदा मिलेगा। षडबल में मंगल का बल बहुत ज्यादा है, अतः मंगल से रिलेटेड काम करके भी आप बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। मंगल से रिलेटेड और शनि का चंद्रमा के ऊपर दृष्टि संबंध, आप केमिकल, कीटनाशक से संबंधित भी चीजों का व्यापार कर सकते हैं। तो कभी भविष्य में आपके पास इस तरह का कोई विकल्प उत्पन्न होता हो, आप इस पर विचार करिएगा। म अक्षर याद रखिएगा।
मेरी आर्थिक हालत कैसी रहेगी, क्या कभी मुझे लॉटरी लग सकता है? विदेश में रहने वाले लोगों को यह सहूलियत है, भारत में तो बहुत कम है, कुछ ही जगहों पर है। विदेश में सभी लोगों के लिए वहां पर सस्ता टिकट और वो लोग खूब खरीदते हैं। तो मैं बता दूं आपको कि आपकी कुंडली में धन की अगर बात करी जाए तो धन भाव का मालिक धन भाव में और लाभेश पराक्रम में, हमेशा इस सूत्र को बताता हूं, हालांकि फल धन का ही दे रहे हैं तो महाधनी का फल तो आपको मिल ही रहा है क्योंकि भाग्यपति बैठे हुए हैं, निसंदेह डिग्री वाइज मृत अवस्था में है, लेकिन महाधनी का फल आपको मिल रहा है। व्यय पर अपने कंट्रोल रखना है, सेहत का अपने ख्याल रखना है, और जैसा मैं देख पा रहा हूं इस कुंडली में धन बहुत अच्छा होगा। अब लॉटरी सट्टा जुआ आकस्मिक तरह एक तरह से देखा जाए तो इसके लिए कुंडली का पंचम भाव, अष्टम भाव और द्वितीय भाव, इन सबको देखना चाहिए। इसका स्वामी जाकर के लाभ में बैठकर इस भाव को देख रहा है, इसका स्वामी बली है और इस भाव का स्वामी इस भाव में बैठा है। निसंदेह आपको करते रहना चाहिए, मौके पे मौके आप लॉटरी के टिकट वगैरह लेते रहिए, कभी ना कभी इसमें भी आपका भाग्य चमक जाएगा। वैसे मैं कहूंगा कि आप हो सके तो शेयर मार्केट वगैरह में भी पैसा लगा करके देख सकते हैं, वहां से भी आपकी इनकम होगी। चंद्रमा पर शनि की दृष्टि है, अतः ये आपका भविष्य नहीं है, याद रखिएगा। शेयर मार्केट, लॉटरी सट्टा, इसके भरोसे अपना जीवन कभी मत चलाइएगा, आपको प्रयत्न से ही पैसा मिलेगा। आकस्मिक धन लाभ मामूली कभी हाथ लग गया बस उसके लिए है, यानी 4 बार टिकट खरीदा तो पांचवें या छठवें बार जाकर के, 6 बार टिकट खरीदा तो छठवें बार लग गया या पांचवें बार लग गया, ऐसा बार बार लगा ऐसा नहीं होगा। और शेयर मार्केट में भी बहुत बड़ा अमाउंट या उसी के भरोसे रहना, ऐसा नहीं करना है। आगे आपने पूछा है मेरी शादी के 4 साल हो गए, शादीशुदा लाइफ कैसी रहेगी, संतान के कुछ योग हैं, कब तक संतति होगी हमारी? साहब अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था गुरु की बात, आपकी कुंडली में गुरुदेव थोड़े कमजोर पड़ गए हैं, जिसके चलते आपकी शिक्षा भी अधूरी रही। षडबल में भी उनके पास बल कमजोर है, लेकिन एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है, नौमांश में देवगुरु खुद की राशि में बैठकर, खुद की राशि में बैठे हैं धनु राशि में। अब शनि से दृष्ट है नौमांश में भी, फलतः विलंबित संतति की ओर गौर करिए। संतान भाव का मालिक संतान भाव को देख रहा है लेकिन कमजोर है, इसको हम बल प्रदान करेंगे तो इसको बल प्रदान करेंगे तो संतति सुख की स्थिति बन जाएगी। शुक्र जो कि संतान का कारक, पुरुषों में स्पर्म का कारक है, वो आपकी कुंडली में किस स्थिति में है तो कन्या राशि में नीच की राशि में बैठा हुआ है, तो कमजोर पड़ जा रहा है ये। हमें कहीं ना कहीं कुछ काम करना पड़ेगा, आपकी सेहत को लेकर के भी, आपके खान पान को लेकर के भी। आपकी पत्नी की कुंडली मेरे पास नहीं है, उनकी कुंडली में क्या स्थिति बन रही है, पर फिर भी आपको मैं उपाय बता देता हूं, उससे सब कुछ ठीक रहेगा। शादीशुदा लाइफ कैसी रहेगी, मैंने बताया थोड़ा मतभेद रहेगा लेकिन ठीक है। हालांकि शुक्र नीच राशि में तो बहुत ठीक तो नहीं कह सकता, लेकिन यो यो भाव स्वामी दृष्टो युतोवा, शनि खुद की राशि में बैठे हैं और देखा जाए तो षडबल में सबसे बली हैं, तो विवाह टूटना नहीं है, बस मतभेद की स्थिति रहेगी। और मैं सदैव कहा करता हूं मतभेद खराब नहीं हो सकता। गोचर अगर देखा जाए तो महादशा वाइज गुरु की महादशा चली, जीवन का बहुत बढ़िया टाइम है, लेकिन कोई भी बदलाव अभी मत करिएगा। तुला राशि को साढ़े साती चल रही है, चंद्रमा शनिदेव से दृष्ट हैं, कोई भी गलत निर्णय लेना आपको मुश्किल में डाल देगा। सो मना करता हूं कोई भी गलत निर्णय ना लीजिए। सबसे पहले उपाय क्या, सूर्य को बल दीजिए। कैसे? भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करके रविवार के रविवार में उपाय कराया करता हूं, भुवन भास्कर की आराधना कराया करता हूं, वो करिए, सूर्य भगवान को अर्घ्य प्रदान करिए। दूसरा, मंगल का रत्न होता है मूंगा, लगभग 9.25 रत्ती के आसपास का मूंगा सोना अथवा सक्षम है तो, नहीं तो ब्रॉन्ज एक धातु होती है, अनामिका उंगली में मंगलवार के दिन धारण कर लीजिए। तीसरा, चंद्रमा शनिदेव से दृष्ट हैं और नीचाभिलाषी भी हैं, तो आप अगर वहां पर रह रहे हैं तो भारत कभी आइए तो यहां से एक शिवलिंग लेकर के जाइए। नर्मदेश्वर मिल जाए तो नर्मदेश्वर, स्फटिक अथवा पारद का जो भी शिवलिंग आपको प्राप्त हो जाता है वो शिवलिंग लेकर के जाइए वहां पर, और भोलेनाथ की नित्य आराधना करिए, उन पर दुग्ध अर्पित किया करिए सोमवार के सोमवार। आप देखेंगे कि मानसिक राहत भी मिल रही है, मानसिक शांति भी मिल रही है, घर का माहौल भी ठीक हो रहा है और हर तरह से आपको लाभ मिल रहा है। तो ये उपाय आपको कर लेना होगा। एक और बात का आपको ख्याल रखना है, जीवन साथी का अपमान मत करिए, उनकी बातों को मानिए, उनको समझिए और उनको समझाइए, साथ लेकर के चलिए। गुरुवार का व्रत करना प्रारंभ कर दीजिए। गुरुवार का आपको व्रत करना होगा और रविवार के दिन नमक का त्याग करना होगा। ये सारे उपाय आप नोट कर लीजिए, आपको करने हैं। और संतान गोपाल का मंत्र, क्योंकि 4 साल हो गया, अब तो विलंब हो रहा है, तो डॉक्टर की देखरेख में जाइए और संतान गोपाल मंत्र का जप पति पत्नी दोनों करिए। देवकी सुत गोविंदम वासुदेव जगतपते देहि मे तनयम कृष्णम त्वामहं शरणं गतः। आप की पत्नी के साथ आपकी कुंडली कितनी मैच होती है मैं नहीं जानता, पर फिर भी यही कहूंगा, कुंडली में अगर मिल रहा है तो ठीक है, डॉक्टर के पास जाइए, उनकी देखरेख में जाइए और ये उपाय जो मैंने आपको सभी का सभी बताया ये करना शुरू कर दीजिए। भगवान ने चाहा तो बाकी सारी स्थितियां ठीक हो जाएंगी और व्यापार में जो मैंने कहा है वो कर दीजिए। प्रिय दर्शकों, ये थी जन्मकुंडली इनकी। यदि आप भी इस कुंडली के संदर्भ में कुछ कहना चाहते हैं, इस कुंडली से संबंधित कोई तथ्य, कोई तर्क जो मेरे दिमाग से छूट गया हो, मैंने नहीं उस पर ध्यान दिया हो, अगर आपको दिखाई पड़ रहा है, स्वागत है आपका। कमेंट में अवश्य कमेंट करके बताइए। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।